जय हिंद guys, welcome back on my YouTube channel Sumit Ranjan Singh. Guys, आप थंबनेल देख के समझ ही गए होंगे कि आज की वीडियो में मैं क्या बताऊंगा। एक्चुअली अभी SSB का वैकेंसी चल रहा है जिसमें कि फिजिकल टेस्ट लिया जा रहा है PET and PST। उसका मैं complete information आज देने वाला हूँ स्टार्टिंग टू एंड तक। ओके गाइस, चूँकि मैं फिजिकल में फिट हो गया हूँ तो मुझे पता है कि स्टार्टिंग से लेके एंड तक क्या क्या हुआ। ओके, ये आप सबसे पहले मैं प्रूफ दे, दे देता हूँ जिससे कि आप वीडियो के अंत तक देखोगे कि मैं सही information दे रहा हूँ या नहीं दे रहा हूँ। ये आप देख सकते हो कि मेरा नाम सुमित रंजन सिंह है और मेरा चैनल भी सुमित रंजन सिंह है। और यहाँ पे आप देख सकते हो qualified in PET and qualified in PST। Okay, have you any problem? I think no, नहीं होना चाहिए। तो अब मैं यहाँ पे कुछ दिखा देता हूँ। ये आप देख रहे हो SSB का गेट है। ओके, क्योंकि अभी मैं इस, इसका जो प्रोसेस बताऊँगा उसमें आपको ये गेट काम आएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो इसका कुछ लिखा हुआ है, जैसे कि यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन की बात आती है, आपको इस जॉब में डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन की भी बात आती है। तो इसमें सारे बच्चे कंफ्यूज कर रहे हैं कि डॉक्यूमेंट्स लेके जाना है या नहीं लेके जाना है, या फिर क्या-क्या लेके जाना है। तो गाइस मैं आपको बता दूं कि डॉक्यूमेंट्स में आपको कुछ नहीं लेके जाना है, सिर्फ दो चीज़ लेके जाना है, एक एडमिट कार्ड लेके जाना है और एक आईडी प्रूफ लेके जाना है। क्यों? देख लो गाइस यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, चिकित्सा परीक्षण के दौरान उम्मीदवार, उम्मीदवार का प्रलेखन किया जाएगा। मतलब जो है, जो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन पीटी और पीएसटी के बाद होना था वो अब मेडिकल एग्ज़ाम के समय होगा। ओके गाइस, इसका मतलब यही हुआ। तो ये तो हो गया डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन की बात कि आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लेके जाना है। ये अब कैंसिल हो गया है, तो आपको बस दो चीज़ लेके जाना है, एडमिट कार्ड और एक आईडी प्रूफ। अब वीडियो को यहाँ से आगे लेके चलते हैं। अब, अब मैं आपको बता देता हूँ कि आपका स्टार्टिंग कहाँ से होगा और फिर आपको कहाँ कहाँ जाते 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 आपका वहाँ पे एंड हो जाएगा, आपको कितना देर रुकना है वहाँ पे, सब कुछ आपको बता दे रहा हूँ। ओके, तो आप बने रहो हमारे साथ। मैंने जो आपको SSB का गेट दिखाया था वो आप देख सकते हो कि ये SSB का गेट है। ओके गाइस, इसके बाहर आप लोग खड़े हो। ओके, आप इमेजिन करो इसके बाहर खड़े हो, क्योंकि हम लोग खड़े थे। ओके, तो हाथ में क्या था मेरा, एडमिट कार्ड और एक आधार कार्ड। यहाँ तक जैसे ही आए, यहाँ तक आने के बाद एक यहाँ पे टेबल लगा होगा, टेबल लगा रहेगा और यहाँ पे एक चेयर, यहाँ पे एक चेयर। ओके, तो यहाँ पे आपका एडमिट कार्ड आप यहाँ पे देना और आपका नाम पूछा जाएगा। फिर आपको यहाँ पे उसके पास एक डॉक्यूमेंट्स होगा, उस पे आपका सिग्नेचर करा लिया जाएगा। सिग्नेचर कराने के बाद आप।
को यहाँ से दस मीटर या पंद्रह मीटर दूर भेजा जाएगा और वहाँ पे आपको एक एसएसबी का जवान होगा, वो आपको दो टोकन देगा, टोकन कागज़ का रहेगा, ओके। वो टोकन को आपको क्या करना है, एक टोकन आपको अपने बैग में रख के बैग को ऐसे जमा कर देना है, लाइन बाय लाइन ऐसे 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 ऐसे, फिर यहाँ से ऐसे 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 आएगा। एक टोकन को आपको बैग में रखना है, एक टोकन को अपने पास, क्योंकि जब भर्ती प्रक्रिया पूरा ख़त्म हो जाए तो आप अगर वो टोकन दिखाओगे तो आपको आपका बैग मिल जाएगा, क्योंकि एक टोकन आपके पास है और एक टोकन बैग में है, दोनों मैच हो जाएगा, ओके। और यहाँ से हो जाने के बाद आपको फिर यहाँ से ऐसे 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 आना है। फिर यहाँ से आने के बाद आपको जो है यहाँ तक आने के बाद आपको यहाँ पे लाइन अप करा दिया जाएगा और एसएसबी के कुछ जवान आपको दो चिप देंगे, ओके। क्या देंगे? दो चिप देंगे। आपको दोनों पैरों में वो बांध लेना है। क्या करना है? दोनों पैर में उसे बांध लेना है। फिर दोनों पैर में उसको बांधने के बाद आपको क्या करना है, चिप बांधने के बाद आपको लॉक भी दिया जाएगा। उस लॉक को दोनों चिप में अच्छे से आप लगा लेना, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। क्योंकि वो अगर आप अच्छे से नहीं लगाओगे तो आपका सब मेहनत बेकार हो सकता है। और चिप लगाने के बाद आपको पैर में चिप लगाने के बाद आपको आपका चेस्ट नंबर पहनने के लिए दिया जाएगा, ओके। जब ये प्रक्रिया आप लोग का यहाँ आएगा, ये सब आप लोग हो, ठीक ना, ये सब आप लोग बैठे हो यहाँ पे, ओके। यहाँ पे आपका ये प्रक्रिया हो जाने के बाद आप यहाँ से जाओगे ऐसे, यहाँ पे एक बैरक है, यहाँ पे जो है, हम्म, यहाँ पे दो तीन लोग कंप्यूटर लेके बैठे हुए हैं आपका स्कैन करने के लिए। क्या स्कैन करने के लिए? आपका चिप स्कैन करेगा और मतलब चिप को जीरो पे ला देगा और आपको यहाँ पे बैठा के आपका एक पिक ले लिया जाएगा, ओके। यहाँ पे आपका वेरिफिकेशन होने के बाद जो है आप इधर आओगे। यहाँ पे यहाँ पे आने के बाद आपको यहाँ पे लाइनअप करा दिया जाएगा और यहाँ पे आपका जो चिप वेरिफिकेशन हो जाएगा, मतलब चिप का स्कैनिंग कर लिया जाएगा, तो आपका यहाँ से एक लिस्ट आएगा। मतलब लिस्ट जो आएगा वो आप सबका उसमें स्कैनिंग कर लिया गया होगा और जिसका जिसका स्कैनिंग कर लिया होगा उसको यहाँ से नाम पुकार पुकार के आपको बुला के साइन करवा देगा और साइन करवाने के बाद आपको एक लाइनअप करा देगा। मतलब जिसका जिसका स्कैनिंग वहाँ हो गया वो तो यहाँ पे आया, फिर यहाँ से लिस्ट आया एक, और उस लिस्ट से फिर नाम पुकार के आपका साइन करवा लिया गया और आपको यहाँ पे ला दिया गया। यहाँ पे लाने के बाद जो जो यहाँ पे आ गया उसको अब मेन लाइन में खड़ा कर दिया गया। उसके बाद मेन लाइन में खड़ा होने के बाद क्या करना है, यहाँ से लाइन अप होने के बाद यहाँ से हंड्रेड स्टूडेंट को जो है यहाँ पे ले लिया जाएगा ग्राउंड के लिए। ओके, जैसे यहाँ पे ग्राउंड है, आप देख रहे हैं ग्राउंड है और यहाँ पे हंड्रेड बच्चे लोग खड़े हैं। ओके, यहाँ से आपको एक व्यक्ति एडवाइस देगा जो कि एसएसबी से होगा कि सबको कैसे कैसे रनिंग करना है। ये बताएगा कि आप लोग जैसे ही अपना पहला पैर इस पे डालिएगा कि टाइमिंग स्टार्ट हो जाएगा। ओके गाइस, पीछे वाले को ये नहीं सोचना है कि रोहित या रमेश या जो भी हो वो तेज़ी भाग रहा है तो मैं भी अब तेज़ी भागूं, ये नहीं सोचना है। ओके, क्योंकि आप जिस टाइम इस पे पैर रखोगे उसी टाइम आपका टाइमिंग स्टार्ट होगा। ये जा रहा है, इसे जाने दो, आप पीछे से कूदने मत लग जाना। ओके, तो यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, सब लोग ऐसे ऐसे राउंड मार रहे हैं। ओके, तो यहाँ से स्टार्ट करने के बाद आपको क्या करना है, आप कितना राउंड मारे ये काउंटिंग आपको ही करना है, ना कि किसी और को या फिर ना कि कोई आपको बताएगा। ओके, यहाँ पे जब आपको लगे कि आपका आठ चक्कर हो गया है तो, या फिर आपको कोई डाउट हो कि मेरा आठ चक्कर हो गया है फिर भी मुझे डाउट है, तो आप एक राउंड एक्स्ट्रा मार दो, वो ठीक है, क्योंकि आठ चक्कर होने के बाद आप जो एक्स्ट्रा राउंड मारोगे वो काउंटिंग नहीं होगा, आपका आठ चक्कर का ही मान होगा। सपोज आपने सात ही मारा होगा, आपको आठ लग रहा होगा, तो आपका क्या होगा, फिर आप रिजेक्ट हो जाओगे। और आप अगर एक एक्स्ट्रा मार दोगे डाउट में तो वहाँ पे अगर आपका सात भी हो रहा होगा तो वहाँ पे आपका क्लियर हो जाएगा आठ। यहाँ पे दौड़ने के बाद आप इसके अंदर घुस जाओगे और यहाँ पे आपको ऐसे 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 बैठ जाना है। ओके, बैठने के बाद एक लिस्ट आएगा, जब सब लोग बैठ जाएंगे आके, वो जो लिस्ट आएगा गाइस, अगर उस लिस्ट में आपका चेस्ट नंबर और आपका नाम पुकार लिया गया और पुकार के आपको, आपको इधर बैठा दिया गया, इधर एक अलग सूची में बैठा दिया गया नाम पुकार के, और आपको आपका जो चिप होगा वो बोलेगा अब रख दो वहाँ पे, एक कार्टून देगा, बोलेगा अब रख दो वहाँ पे आप। और अगर आपका नाम पुकार लिया गया और आपको एक अलग सूची में बैठा दिया गया, तब आप समझ लो कि आप क्वालिफाई कर चुके हो। और यहाँ से फिर आपको ग्राउंड से निकलने के बाद आपको एक अलग अलग जगह बैठा दिया जाएगा, जहाँ की जो बच्चे पीईटी क्वालिफाई रहेंगे वहाँ का उसे वहाँ पे बैठाया जाता है। ओके, तो अब इसके बाद क्या करना है, यहाँ से आपको यहाँ पे आने के बाद, यहाँ पे बैठने के बाद आपको एक एक करके नाम पुकारा जाएगा और आपका एडमिट ले लिया जाएगा कुछ देर के लिए, जिसमें कि वो ये मोहर मार देगा कि आप फिजिक फिजिकल में क्वालिफाई हो गए हो। वहाँ पे लिखा रहेगा क्वालिफाई इन पीटी, क्या लिखा रहेगा? क्वालिफाइड इन पीटी। उसके बाद क्वालिफाइड इन पीटी के बाद आपको जो है ऐसे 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 लाइन, ऐसे ऐसे लाइन बना के बैठा दिया जाएगा और फिर इस लाइन से आपको इधर भेजा जाएगा। इधर या हो सकता है कि आप लोग में इधर भी हो, जहाँ पे कि आपका पीएसटी होगा। पीएसटी मीन हाइट, वेट और चेस्ट, ये तीनों आता है पीएसटी के अंतर्गत, और पीटी के अंतर्गत आपका दौड़ आता है। तो पीएसटी के लिए 10-10 करके भेजा जाएगा और एक बैच में आपको 100 स्टूडेंट को दौड़ा जाएगा। ओके, तो जब आप लोग अंदर जाइएगा तो आपका पीएसटी हो जाएगा अंदर। ओके, और पीएसटी होने के बाद आपको फिर भेज दिया जाएगा इधर, और आपका एडमिट कार्ड पे आप अगर क्वालिफाई करते हो पीएसटी में तो आपको वहाँ पे बुला बुला के आपको सिग्नेचर करवाया जाएगा। और आप सिग्नेचर करते टाइम अगर आप ध्यान रखोगे तो उसके साइड में लिखा हुआ रहेगा कि आपका हाइट कितना हुआ या चेस्ट कितना हुआ, ये वो या वेट कितना हुआ। ओके, और पीटी में भी आप साइन करते समय देखिएगा बगल में तो वहाँ पे लिखा रहेगा कि आपको कितना टाइम लगा दौड़ने में। ओके गाइस, हाँ, तो इतना काम हो जाने के बाद आपका एडमिट कार्ड में क्वालिफाइड इन पीएसटी का मोहर मार के आपको फिर एक अलग लाइन में बैठा दिया जाएगा और उस अगर और उस लाइन में आपको जो है फिर कुछ देर बैठने के लिए बोलेगा। फिर एक लिस्ट आएगा, मतलब लिस्ट नहीं, वही आपका एडमिट कार्ड जो है आएगा और जिस पे कि दोनों मोहर मारा रहेगा, qualified in PET and qualified in PST. आपको एडमिट कार्ड दे दिया जाएगा और आपको बोलेगा अब आपका कुछ खाने का मन है तो कैंटीन जा सकते हैं या फिर आप डायरेक्ट घर भी जा सकते हैं, आप जाइए, आप यहाँ से चल दिए। तो ये था मेरा कंप्लीट प्रोसेस। और लास्ट में मैं एक बार बता दूँ कितने का बैच था। हाँ, तो 100 स्टूडेंट का बैच था और कितना बच्चे सेलेक्ट होते थे उस उनमें से उनमें से बस किसी बैच में 16 सेलेक्ट होते थे, किसी बैच में 20, किसी में 25, किसी में 30, किसी में 35, यानी 15 से 35 के बीच था। और, और क्या था, पीएचडी में तो सब लोग सेलेक्ट हो ही जाते थे, क्योंकि वहाँ से सब लोग कोशिश करते हैं कि बच्चे पीएचडी में छटाए नहीं। ओके, और आपको मैं बता दूँ कि आपको शूज़ पहन के दौड़ना है या फिर ऐसे दौड़ना है।
गाइस अगर ग्राउंड अच्छा हो तो आप विदाउट शूज़ के दौड़े तो अच्छा रहेगा। कितने पीछे, कितने लड़के के पीछे रहना है ये आपको ध्यान नहीं देना है कि वो तेज़ भाग रहा है तो मैं भी तेज़ भागूंगा। आपको एक चाल में दौड़ते रहना है, ओके। और रिपोर्टिंग टाइम रिलेटेड जो मतलब होता है, जैसे कि आप मान लो कि आपका दस बजे रिपोर्टिंग टाइम है, तो ये ज़रूरी नहीं कि आप दस बजे ही जाओ। आपका मन हो तो आप छः बजे भी जा सकते हो, तो आप छः बजे वाला में से दौड़ लोगे। लेकिन जितना बजे रिपोर्टिंग टाइम हो उससे एक मिनट पहले ही जाना, लेकिन उसके बाद नहीं जाना, नहीं तो हो सकता है कि आपको प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। तो गाइस यहाँ पे मेरा वीडियो ख़त्म हो रहा है, और अगर आपको कोई सिंगल भी डाउट हो तो कमेंट करें, मैं उसका जवाब ज़रूर दूंगा और जल्दी दूंगा। और गाइस वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को तो सब्सक्राइब करें ही, वीडियो को लाइक भी करना और शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। ओके, तब तक के लिए बाय, बेस्ट ऑफ लक।